वक्रतुंड महाकाय सूर्य कोटि संप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वे कार्येषु सर्वदा। मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज का मैं वीडियो लेकर आई हूँ विनायक चतुर्दशी के बारे में, जो कि 5 जनवरी 2022 को है। इसकी पूजा विधि, महत्व और इसकी सरल विधियाँ, इसका क्या महत्व है, इसके बारे में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ। जैसा कि विनायक चतुर्दशी हिंदू धर्म में मनाया जाने वाला पवित्र, बहुत ही ज़्यादा पवित्र त्यौहार है। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार इस दिन किए गए व्रत को बहुत फलदायी माना जाता है। माना जाता है कि इस व्रत से प्रकट की गई हर मनोकामनाएं पूर्ण होती है। प्रत्येक पूजा से पहले श्री गणेश का पूजन किया जाता है। विनायक चतुर्दशी का पर्व गणेश जी को समर्पित होता है। इस दिन को इस दिन चंद्र मास के शुक्ल पक्ष में आने वाली चतुर्दशी को मनाया जाता है। विनायक चतुर्दशी को वर्ष में बारह बार मनाया जाता है, क्योंकि प्रत्येक माह में एक विनायक चतुर्दशी आती है। इसे अमावस्या के बाद मनाया जाता है। भाद्रपद के माह में आने वाली विनायक चतुर्थी को सबसे विशेष माना जाता है। इस शुभ अवसर पर किए जाने वाले व्रत को सभी व्रतों से श्रेष्ठ माना जाता है। विनायक चतुर्दशी का महत्व समा सनातन धर्म में इसे धर्म बहुत ही ज़्यादा महत्व माना जाता है। प्रत्येक माह में आने वाले इस चतुर्दशी के दिन भक्तों द्वारा विधिवत व्रत का पालन किया जाता है। मान्यताओं के अनुसार इस दिन किए गए व्रत से सभी परेशानी और कष्ट से मनुष्य मुक्त हो जाता है। इस दिन पूरी आस्था और श्रद्धा से की गई पूजा में सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है। विनायक चतुर्दशी की कथा। विनायक चतुर्दशी की व्रत कथा के अनुसार नर्मदा नदी के किनारे माता पार्वती जी का मन किया कि वह चौपड़ खेले, लेकिन जीत का निर्णय लेने वाला कोई अन्य वहां पर उपस्थित नहीं था। ऐसी परिस्थिति में भगवान शिव ने तिनकों की सहायता से एक पुतला बनाकर उनमें प्राण डाल दिए। अब यह बालक चौपड़ के खेल में विजय का फैसला करने वाला था। फैसला सुनाते समय बालक ने भगवान शिव को विजेता बना दिया, लेकिन इस खेल से माता पार्वती जी तीनों बार जीत चुकी थी। गलत फैसले को सुनकर माता पार्वती जी उस बालक पर क्रोधित हो गई और उसे श्राप दे दिया, जिससे बालक लंगड़ा हो गया। अपनी ऐसी हालत देखकर बालक को अपनी गलती का एहसास हो गया। उसके क्षमा मांगने पर माता शक्ति ने बालक से कहा, जब गणेश पूजन के लिए नाग कन्याएं आएंगी, तुम विधि विधान से गणेश व्रत का पालन करना। माता की आज्ञा का पालन करते हुए बालक इसी प्रकार गणेश जी की चतुर्थी को व्रत किया, जिससे गणेश जी बहुत प्रसन्न हुए।
इसी प्रकार गणेश जी के चतुर्थी व्रत को किया गया, जिससे गणेश जी बहुत प्रसन्न हुए और गणेश जी के आशीर्वाद से बालक श्राप मुक्त हो गया। अब विनायक चतुर्दशी की पूजा विधि। इस दिन सुबह सूर्योदय से पहले उठकर स्नान किया जाता है, जिसके बाद भक्त व्रत करने का संकल्प लेते हैं। इस दिन किया गया व्रत सूर्योदय से शुरू हो जाता है और अगले दिन सूर्योदय होने के बाद इसका पारण किया जाता है। संकल्प लेने के बाद भगवान गणेश जी की प्रतिमा पूजा स्थल में स्थापित की जाती है। इसके बाद श्री गणेश जी को स्नान करवाया जाता है और प्रतिमा पर गंगा जल का छिड़काव किया जाता है, जिसके बाद पुराने वस्त्रों को हटाकर नए वस्त्र पहनाए जाते हैं। इस दिन व्रत करने वाले भक्त पूरे दिन में मात्र एक बार ही भोजन ग्रहण करते हैं। गणेश जी को मंत्रों के साथ पूजा की जाती है और पूजा में धूप, नैवेद्य, फूल, दीपक, पान का पत्ता और फल इत्यादि अर्पित किए जाते हैं। इस प्रकार दिन में दो बार पूजा करने के बाद कथा को पढ़ा या सुना जाता है। पूजा के पूर्ण हो जाने पर फल और मिठाई को प्रसाद के रूप में ग्रहण किया जाता है और इस शुभ दिन पर पूजा के बाद दान अवश्य करना चाहिए। सो फ्रेंड्स, यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।